नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4 win में। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक और प्रैक्टिस सेट। इस प्रैक्टिस सेट में हमने आज लिया है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का टॉपिक, जो आपके 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, वही 30 प्रश्न पिछली परीक्षाओं में आए हुए इस प्रैक्टिस सेट में दिए हुए हैं और इन्हीं को आज हम डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इन क्वेश्चंस के आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है आपका, शिशु का विकास प्रारंभ होता है। तो किस अवस्था से शिशु का विकास प्रारंभ हो जाता है? तो शिशु का विकास जो है वो आप सभी को पता है कि गर्भकाल से ही प्रारंभ हो जाता है। तो पहला इसका ऑप्शन जो डी है वो सही हो जाएगा। पहले क्वेश्चन का ऑप्शन डी आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानता के नियम के अनुसार माता पिता जैसे होते हैं उनकी संतान भी वैसी ही होती है। तो संतान कैसी होती है, किनके जैसी होती है? तो समानता का नियम है, तो जैसे माता पिता वैसी संतान, तो माता पिता के जैसी ही संतान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब माता पिता के बच्चे उनके विपरीत विशेषता वाले विकसित होते हैं तो वहां पर कौन सा सिद्धांत लागू होता है? तो जब माता पिता से विपरीत विशेषता के बच्चे विकसित होते हैं तो वहां पर आपका प्रत्यागमन का नियम लागू होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रत्यागमन का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो अध्यापक काम संबंधी शिक्षा दे उनमें निम्न में से कौन सा गुण होना चाहिए? संवेगात्मक परिपक्वता, विनोदी स्वभाव, काम विषय की अच्छी जानकारी या सभी? तो सभी चीज़ें उसके पास होनी चाहिए, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैशवावस्था जो है वो कितने से कितने वर्ष की अवस्था होती है? तो शैशवावस्था आपकी जो होती है वो होती है ज़ीरो से छः वर्ष की अवस्था, ठीक है, यानी जन्म से छः वर्ष तक। तो इसमें ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो इनमें से कोई नहीं इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किशोरावस्था की मुख्य समस्याएं क्या हैं? तो किशोरावस्था की जितने भी ऑप्शंस दिए हुए हैं ये सभी समस्याएं हैं। शारीरिक विकास, समायोजन, काम एवं संवेगात्मक समस्याएं, ये सभी किशोरावस्था की मुख्य समस्याएं हैं। तो इसमें उपरोक्त सभी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉटसन ने नवजात शिशु में मुख्य रूप से किन संवेगों की बात कही है? कि जो शिशु होता है, नवजात शिशु, उसमें मुख्य रूप से कौन से संवेग होते हैं? तो उसमें भय होता है, क्रोध होता है और स्नेह होता है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानसिक विकास के लिए अध्यापक का कार्य है। मानसिक विकास के लिए अध्यापक का क्या कार्य है? ऑप्शंस देख लेते हैं इसके। तो इसमें जो ऑप्शंस दिए हुए हैं इनमें आपका सही जो जवाब है वो होगा सभी, यानी बालकों को सीखने के आप पूरे पूरे अवसर दें, उनके शारीरिक स्वास्थ्य का ध्यान रखें, व्यक्तिगत भिन्नता का ध्यान रखें, उनके वातावरण की व्यवस्था करें, तो ये सारी चीज़ें आ जाएँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने माह का जो शिशु होता है वो प्रौढ़ व्यक्ति की मुख मुद्रा को पहचानने लगता है? यानी एक छोटा बालक किस अवस्था का होता है, कितने महीने का बालक एक बड़े व्यक्ति की मुख मुद्रा को कि वो क्या कहना चाह रहा है उसे समझने लगता है। तो चार पाँच महीने का जो शिशु होता है वो सामने वाले व्यक्ति की मुख मुद्रा को समझने लगता है। जैसे हम उसे खिलाते हैं तो वो समझने लगता है कि ये हमें हंसाने का या खिलाने का प्रयास कर रहे हैं, या अगर हम गुस्सा या क्रोधी मुँह बनाते हैं तो वह समझ जाता है कि ये हमें डांट रहे हैं, यानी कि वो मुख मुद्रा को पहचानने लगता है। तो चार पाँच माह का बालक जो होता है वो पहचानने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सृजनशील छात्र छात्राओं के विशिष्ट शिक्षण हेतु निम्नलिखित उपाय अत्यधिक प्रभावी रहेगा, कौन सा उपाय? तो सउद्देश्य बढ़त के अवसर परामर्श देना ये सबसे सही उपाय होगा, क्योंकि किसी उद्देश्य को लेकर जब हम कोई काम करते हैं तो वो ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि उद्देश्य विहीन कोई भी काम तो सही नहीं माना जाता। तो सउद्देश्य उनको बढ़त के अवसर प्रदान करना, उनको इस चीज़ के लिए परामर्श देना, सहायता देना, ये चीज़ सबसे ज़्यादा प्रभावी रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक की जो बुद्धि लब्धि है वो 150 है, तो वो बालक किस प्रकार का बालक कहलाएगा, किस श्रेणी में रखा जाएगा? तो हम जानते हैं 140 से ऊपर वाले प्रतिभाशाली बालक होते हैं, तो 150 यदि उसकी बुद्धि लब्धि है तो वो प्रतिभाशाली बालक कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वृद्धि और विकास क्या है? तो बिल्कुल वृद्धि और विकास जो है वो एक दूसरे के पूरक हैं, तो पूरक हो जाएगा इसमें आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चारित्रिक विकास का प्रतीक है? तो चारित्रिक विकास का है तो इसमें आ जाएगा आदतों का समूह। अगला है, सृजनशील बालकों का लक्षण है। जो सृजनात्मक बालक होते हैं, जो सृजनशील बालक होते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा होती है जिज्ञासा, जानने की इच्छा। तो इसमें जिज्ञासा आपका सही जो है उत्तर हो जाएगा। अगला है आपका, जिस आयु में बालक की मानसिक योग्यता का लगभग पूर्ण विकास हो जाता है वो आयु कितनी है? तो चौदह वर्ष का जो बालक होता है उसका पूर्ण रूप से मानसिक योग्यता लगभग उसकी विकसित हो जाती है, पूरी तरीके से उसका मानसिक विकास चौदह वर्ष की अवस्था तक हो जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, मस्तिष्क द्वारा अपनी स्वयं की क्रियाओं का निरीक्षण किया जाता है, तो ये कौन सी विधि है? तो ये है आपकी तुलनात्मक विधि। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। विकासात्मक पद्धति को कहते हैं। विकासात्मक पद्धति को क्या कहा जाता है? तो जो आपकी विकासात्मक पद्धति होती है उसे उत्पत्ति मूलक विधि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक विधि में सामना नहीं करना पड़ता है। जब हम प्रैक्टिकल मेथड अपनाते हैं तो उसमें हमें किस चीज़ का सामना नहीं करना होता है? किसी समस्या का चुनाव नहीं होता है, ठीक है, इसमें किसी भी प्रकार की किसी समस्या का चुनाव नहीं करना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है आपका, मानव विकास जिन दो कारकों पर निर्भर करता है वो दो कारक कौन-कौन से हैं? तो वो हैं जैविक और सामाजिक दो कारक हैं, जैविक कारक और सामाजिक कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान का मूल उद्देश्य है। शिक्षा मनोविज्ञान का मूल उद्देश्य क्या है? तो शिक्षा मनोविज्ञान का मूल उद्देश्य है विद्यार्थियों की योग्यताओं और क्षमताओं को ध्यान में रखते हुए उनके द्वारा किसी बात को सीखे जाने से संबंधित बात को प्रभावित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के उपयोग की कठिनाई है। क्या कठिनाई है? तो मनोवैज्ञानिक परीक्षण जो होते हैं उनकी मूल्य की दृष्टि से वो इतने महँगे होते हैं कि वो सभी पाठशालाओं में उपलब्ध नहीं कराए जा सकते। ये इसमें थोड़ी सी एक प्रॉब्लम है, एक कठिनाई है। अगला क्वेश्चन है आपका, शिक्षा का संबंध है। शिक्षा का संबंध किससे है? तो शिक्षा का संबंध इन सभी से है, शिक्षा के उद्देश्यों से, शिक्षक शिक्षार्थी से, कक्षा पर्यावरण, कक्षा के वातावरण, सभी से। तो उपयुक्त सभी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तुनिष्ठ परीक्षण के निर्माण में समय लगता है। तो जो आपका वस्तुनिष्ठ परीक्षण है उसके निर्माण में ज़्यादा समय लगता है कि किस तरीके के प्रश्न उसमें रखे जाएं, तो इसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है। अगला क्वेश्चन है आपका, शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र है। तो ऑप्शंस हैं आपके, शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र कैसा है? आप जानते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान का जो क्षेत्र है वो बहुत ही व्यापक है, तो व्यापक इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस विधि में उद्दीपन अनुक्रिया के मध्य होने वाले संबंधों का अध्ययन किया जाता है? तो इसमें हो जाएगा मनोभौतिकी विधि में। अगला है, किस मत के अनुयायियों का कथन है कि विकास की क्रिया का आरंभ सिर से होता है? यानी कि हम मानते हैं कि विकास सिर से पैर की ओर होता है, अंदर से बाहर की ओर होता है। तो इसमें आपका क्या सही जवाब हो जाएगा? तो इसमें है मस्त बोधमुखी सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है आपका, बालक के निजी व्यवहार का अंकन करने के लिए कौन सी विधि सहायक होती है? तो जब हम बालक के निजी व्यवहार को जानना चाहेंगे तो उसके लिए नियंत्रण निरीक्षण विधि सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति के विकास का नाजुक समय है। पक्के अपराधियों की एक विशाल संख्या किशोरावस्था में ही व्यवसायिक जीवन को गंभीरता पूर्वक आरंभ करती है। ये किसका कथन है? कथन आप जरूर याद कर लीजिएगा। तो ये है वैलेंटाइन का कथन।
अगला एक और कथन है, विद्यालय का यह कर्तव्य है कि वह व्यापक दृष्टिकोण अपनाए, अंगोपांग समस्त रूप दोनों देखे, श्रेष्ठ विचारकों, अच्छे कार्यकर्ताओं, अच्छे व्यापारियों का निर्माण करने के साथ साथ उन सभी को उतने ही पुरुष एवं नारी बना सके। तो ये किसका कथन है? तो ये कथन है आपका गोटफ्रे का। और आज की सीरीज का आपका लास्ट क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट का, प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि कितनी होती है? तो आपको बताना है इसका आंसर क्या है। तो उसकी होती है 140 से अधिक। अभी अभी हमने डिस्कस किया कि 140 से ऊपर वाले सभी प्रतिभाशाली बालक होते हैं। तो प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि किससे, कितने से अधिक होगी? तो वो होगी 140 से अधिक। वो सभी प्रतिभाशाली बालक की श्रेणी में आएंगे। तो फ्रेंड्स ये था आज का आपका प्रैक्टिस सेट, जिसमें हमने बाल विकास और शिक्षण शास्त्र के जो क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस किया। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी प्यारी सी फैमिली का हिस्सा बन जाइए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे किसी भी सोशल साइट पर फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर, फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम, सभी की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine four nine six three six nine three five six. इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप हमसे हमारे नोट्स ले सकते हैं और हमारे स्पेशल ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, करूँगी एक और टॉपिक डिस्कस। तब तक के लिए नमस्कार।